Hello guys, welcome back to my channel Shri Agri classes and myself Abhishek Maurya. और जैसा कि आज की हमारी जो वीडियो है ये काफ़ी खास रहने वाली है, जो bsc agriculture जो सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, फर्स्ट में भी हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को बताना चाहेंगे जो आप लोगों की entomology, आप लोगों की जो सब्जेक्ट है एक, ठीक है, उसी के यहाँ पर आप लोगों के लिए हम क्वेश्चंस लेकर आए हैं। क्वेश्चंस आप लोगों के बहुत खास हैं, बेहद खास हैं, क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर ये जो क्वेश्चन देने वाले हैं ये आपके पेपर में ज़रूर से ज़रूर मिलने वाले हैं, ठीक है ना। और आप लोगों का मुझे पता है कि पेपर भी है, तो इसीलिए मैं ये आप लोगों की entomology की वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो आइए हम लोग चलते हैं और देखेंगे यहाँ पर जो हमारे क्वेश्चंस लिखे हुए हैं जितने भी, और मैं भी कोशिश रही तो आप लोगों को जो है दो वीडियो आज मिल जाएंगी, ठीक है। अगर दो वीडियो मिल जाएंगी तो मान लीजिए कि ढाई सौ से तीन सौ क्वेश्चंस आप लोगों को हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे, और हो सकेगा तो इनमें से ही आप लोगों के क्वेश्चंस आ जाएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों का दिया है, कीट विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है। बहुत ही आ, मतलब इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, इंपॉर्टेंट है, फादर ऑफ entomology. तो यहाँ पर ऑप्शन हमसे बताएंगे आप लोगों को, जो राइट ऑप्शन होगा देखिएगा विलियम किर्बी हैं, ठीक है। ये आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। इंसेक्ट मतलब कीट का अर्थ ग्रीक भाषा में क्या होता है, तो भाई इंटेमन होता है, ठीक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, कीट विज्ञान मतलब entomology की वह शाखा जिसके अंतर्गत कीटों का वर्गीकरण किया जाता है, तो कौन सी है, तो सी ऑप्शन है आपका टैक्सोनॉमी के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का, कीटों का बाह्य शरीर कितने पंखों से मिलकर बना होता है, तो भाई आप लोगों को बता देते हैं तीन पंखों से मिलकर बना होता है, यहाँ पर बी ऑप्शन सही है आप लोगों का, ओके। नेक्स्ट है आप लोगों का, कीटों के विकास के समय संपूर्ण क्यूटिकुला गिर जाता है या कर्टिकुला गिर जाता है, जिसे कहते हैं, क्या कहते हैं, तो ऑप्शन ए है आपका त्वचा निर्मोचन कहते हैं, ओके। नेक्स्ट है आप लोगों का देखिएगा, कीटों का शरीर कितने खंडों में विभाजित होता है, तो तीन, तीन खंडों में विभाजित होता है, ओके। चलिए इनके आगे के नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो कीट शरीर में निम्न में से वक्ष मतलब थोरक्स के कौन से भाग में पंख अनुपस्थित होता है, तो क्या है भैया, प्रोथोरक्स में जो पंख है अनुपस्थित रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है, कीट के एंटीनी, एंटीनी को मुख्य रूप से कितने भागों में विभाजित किया गया भैया, तीन भागों में, ठीक है। एंटीनी का आधारीय भाग कौन सा होता है जो कि सिर से जुड़ा होता है, तो भैया स्केप होता है, क्या होता है, स्केप, ऑप्शन सही है आप लोगों का स्केप, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का देखिएगा, सुंडाकार प्रकार का जो एंटीनी है निम्न में से कौन से, निम्न में से कौन से कीट में पाया जाता है, तो भैया कॉकरोच में पाया जाता है, ओके। नेक्स्ट है आप लोगों का धागा, धागाकार जो आप लोगों का प्रकार का एंटीनी होता है निम्न में से कौन से कीट से, कीट में पाया जाता है, तो ग्रास होपर में, किसमें, ग्रास होपर में, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का दीमक कीट में निम्न में से किस प्रकार का एंटीनी, किस प्रकार की एंटीनी पाई जाती है, तो भैया मुक्ताकार एंटीनी पाई जाती है, किस प्रकार की भैया, मुक्ताकार पाई जाती है, ओके। चलिए इसके आगे के क्वेश्चंस देखते हैं हम लोग, बिल्कुल आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे I hope, है ना। आप लोग अच्छे समझते रहिएगा भैया, यहाँ पर जो क्वेश्चन हैं आप लोगों के बहुत इंपॉर्टेंट हैं आप लोगों के लिए, ठीक है।
तो क्वेश्चन है आप लोगों का नेक्स्ट, कीट का वक्ष कितने खंडों में बटा होता है भैया? तीन खंडों में, ठीक है। नेक्स्ट है coxa, trochanter, femur, tibia, tarsus और प्रीटार्सस निम्न में से कि, किसके भाग हैं? तो भैया टांग के भाग हैं। किसके भाग हैं? टांग के। ऑप्शन डी सही है आपका। फिर नेक्स्ट है आप लोगों का एम्बुलेटोरियल प्रकार के टांगों का रूपांतरण निम्न में से कौन से कीट में पाया जाता है भैया? तो कॉकरोच में पाया जाता है। किसमें भैया? कॉकरोच में पाया जाता है। नेक्स्ट है आप लोगों का भैया टिड्डे की पिछली टांगें रूपांतरित होती हैं भैया, तो किसमें भैया? तो सेल्टो सेल्टेटोरियल में, ठीक है, सेल्टेटोरियल में, ओके, रूपांतरित होती हैं। नेक्स्ट आप लोगों का कीट कारिकी के जनक किसे कहा जाता है भैया? तो डब्ल्यू बी भैया विगलेसवर्थ हैं, डब्ल्यू बी विगलेसवर्थ हैं, है ना। नेक्स्ट आप लोगों का डायरविक तथा चींटियों में टांगों का रूपांतरण निम्न में से किस प्रकार का होता है भैया? तो देखिएगा कर्सोरियल है, ठीक है, कर्सोरियल प्रकार का होता है। ओके, तो I hope समझ में आ रहा होगा आप लोगों को क्वेश्चन, ठीक है। मैं डायरेक्ट ऑप्शन आप लोगों को बता रहा हूँ, बाकी आप लोग तो देख ही रहे हैं, है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, देखिएगा टेगमिना जो कि पंखों के रूपांतरण का एक प्रकार है, निम्न में से कौन से कीट में पाया जाता है? तो भैया किसमें? टिड्डा में पाया जाता है। ओके, नेक्स्ट है गांधी बग गा, गंधी गंधी बग में पंखों का रूपांतरण किस प्रकार का होता है? तो भैया हेमिलिटेरा, है ना, हेमिलिटेरा प्रकार का होता है। ओके, तो भैया नेक्स्ट यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे आपके क्वेश्चंस यहाँ पे दिख रहे हैं। तो भैया नेक्स्ट है आप लोगों का एरियास वाइटेला किस फसल या फलों का नाशक जीव है? तो भैया किसका है? कपास का है। ओके, सफ़ेद लट की बीटल अंडे देती है, तो भैया भुरभुरी भुरभुरी मिट्टी में, कहाँ देती है भुरभुरी? भुरभुरी मिट्टी में भैया, किसमें भैया? भुरभुरी मिट्टी में। एक अंडे दस से कितना, दस सेंटीमीटर गहराई तक के। ओके, नेक्स्ट है आप लोगों का देखिएगा निम्न में से आर्मी वॉर्म जो कि दुग्ध अवस्था में आक्रमण करती है का वैज्ञानिक नाम है, क्या वैज्ञानिक नाम है भैया? माइथेमना सेपेरेटा है। क्या है? माइथेमना सेपेरेटा है। ओके, नेक्स्ट है आपका मूंग का पीला मोजेक वायरस रोग फैलता है भैया, ठीक है, तो कैसे भैया? एफिस क्रेक्सिवोरा द्वारा, एफिस क्रेक्सिवोरा द्वारा। ओके, नेक्स्ट है आप लोगों का भैया विरेचोला आइसोक्रेटा, आइसोक्रेट किस, किसका फलनाशक जीव है भैया? तो किसका भैया? अनार का है। ओके, तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, देखिएगा भैया कैलोसोब्रुस चाइनेंसिस किसका भंडारण, भंडारण नाशक जीव है? तो भैया चना का। ओके, नेक्स्ट है भैया डेसीन्यूरा लाइनी किसका नाशक जीव है भैया? तो अलसी का है। ओके, नेक्स्ट है नोजल किस भाग का, किसका भाग है नोजल? तो हैंड कंप्रेसर स्पेयर का है भैया। ओके, नेक्स्ट है दीमक के नियंत्रण हेतु किस कीटनाशी की अनुशंसा की गई है? तो भैया क्लोरपायरीफॉस की। ओके, क्लोरपायरीफॉस की की गई है। ओके, तो नेक्स्ट है भैया इको फ्रेंडली कीटनाशी कौन सा है? तो भैया नीम बीसीडीन, नीम बीसीडीन है। नेक्स्ट है पिंक बॉल वॉर्म किसका एक खतरनाक नाशक कीट है भैया? तो सरसों का है। ओके, नेक्स्ट है भैया फेरोमोन पॉस आकर्षित करता है किसको? नर सलम को। ओके, नेक्स्ट है इनमें से कौन सा जीव जैविक नियंत्रण कारक नहीं है? तो भैया कार्बेरिल नहीं है। ओके, इनमें से नेक्स्ट है हमारा इनमें से कौन सा कार्बेमेट पेस्टिसाइड है? तो भैया एल डी कार्ब है। ओके, नेक्स्ट है डाई मिथियो मिथुएट कौन डाई मिथियोएट है? तो भैया सर्वांगी कीटनाशी है। ओके, सर्वांगी कीटनाशी है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया इरी रेशम कीट किस पर पाला जाता है? तो भैया अरंडी पर पाला जाता है। ओके, श्रमिक मधुमक्खी है, ये बहुत ही आपका इंपॉर्टेंट है भैया, बंधी मादा है। ओके भैया, निम्न में से है। नेक्स्ट है हमारा निम्न में से कौन सा फूलीय पोषक पौधा एपियरी है ना के लिए सुझाया जाता है भैया? तो किसके लिए? गुलाब के लिए भैया, ठीक है। नेक्स्ट भैया इनमें से कौन मधुमक्खी का मुख्य एक मुख्य नासी कीट है? तो भैया देखिएगा गैले गेलेरिया गैलेरिया मिलोनेला है। ओके, नेक्स्ट भैया ट्राइकोग्रामा परजीवी किसके प्रबंधन के लिए सुझाया जाता है भैया? तो भैया चिलो एनफस्केटलिस के लिए सुझाया जाता है। नेक्स्ट भैया लाख के कीट का मुख्य परभक्षी है भैया, तो यूब्लेमा अमाबिलिस है, यूब्लेमा अमाबिलिस है। ओके, थोड़ा इनके नाम काफ़ी टफ होते हैं, ठीक ना भैया। नेक्स्ट है इनमें से कौन सा भैया नाशक जीव प्रयोगशाला में डैश लिखा है आड़ू के बढ़ाने में काम आता है भैया? तो भैया देखिएगा कीरी सिरा सिफेलोनिका में, ठीक है। ओके, निम्न में से नेक्स्ट है हमारा इनमें से कौन बीटी ट्रांस ट्रांसजेनिक कपास का उदाहरण है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों को भैया, बोलगार्ड है, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का देखिएगा कौन सा कीटनाशी चूसने वाले नासी कीटों के प्रबंधन के बीजोपचार के लिए भैया उपयोग किया जाता है भैया? तो देखिएगा एमी डिको डिक्लोप्रिड, एमिडिक्लोप्रिड। ओके, ऑप्शन सही है आपका। नेक्स्ट है आपका कौन सा भैया कीटनाशी धूमक तथा पेनिट्रेट प्रभाव रखता है? तो भैया D D V P. Okay, D D V P याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट है आप लोगों का हेलिकोवर्पा आमिजेरा के लिए मुक्ता कौन सा रोगाणु है ना कम काम में लेते हैं? तो भैया न्यूक्लियर पॉलीहेड्रल वायरस लेते हैं। ओके, नेक्स्ट आप लोगों को भैया देखिएगा कीट नियंत्रण के लिए प्रकाश पास का उपयोग किसका उदाहरण है? तो भैया भौतिक नियंत्रण का उदाहरण है। किसका भैया? भौतिक नियंत्रण का उदाहरण है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का देखिएगा निम्न में से कौन से दानेदार कीटनाशी का अवशेष प्रभाव दीर्घकालीन होता है? तो भैया देखिएगा एल डी कॉर्ब का होता है। ओके, नेक्स्ट है आप लोगों का निम्न में से कौन सा कीटनाशी भैया आर्ग्रेनोफॉस्फेट आर्ग्रेनोफॉस्फेट ग्रुप से संबंधित है? तो भैया देखिए कौन सा मेली मेलेथियोन। ओके, मेलेथियोन है। नेक्स्ट है आपको मॉस्किटो मैट में कौन सा कीटनाशी काम में आता है भैया? तो एलेथ्रिन काम आता है। ओके, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एंटी कोएगुलेंट चूहा नियंत्रण में काम आता है? तो भैया देखिएगा वारफेरिन काम आता है। ओके, नेक्स्ट है एफिड एवं सफ़ेद मधुमक्खी, सफ़ेद मक्खी, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया। एफिड एवं सफ़ेद मक्खी किसके द्वारा नियंत्रित होती है भैया? सर्वांगी कीटनाशी के द्वारा। डी ऑप्शन सही है आपका, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों को भैया निम्न में से कौन सा उच्च वॉल्यूम स्प्रेयर है? तो भैया देखिएगा फुट स्प्रेयर है आपका, foot sprayer. Okay, B option सही है। नेक्स्ट है उच्च एल डी फिफ्टी वैल्यू क्या इंगित करता है भैया? तो कम विषैला इंगित करता है। ओके, नेक्स्ट है आप लोगों का निम्न में से कौन कीटनाशी के साथ अच्छे फैलाव के लिए स्टिकर के रूप में प्रयोग किया जाता है भैया? तो भैया कौन सा? टीपोल, टीपोल। ओके, नेक्स्ट आपका निम्न में से किस कीटनाशी की कीट के तंत्रिका तंत्र पर एंटीकोलिनेस्ट्रेस क्रिया होती है? तो भैया मैलेथियोन। ओके, मैलेथियोन। ओके, नेक्स्ट है आप लोगों का देखिएगा सेल्फॉस्टिकिया, सेल्फॉस्टिकिया जो आपकी है किसके प्रबंधन के लिए उपयोग में लाई जाती है भैया? तो स्टोरेज पेस्ट के रूप में, है ना, स्टोरेज पेस्ट के प्रबंधन में लाई जाती है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे आपका इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट जो आपका है आई I P M मुख्यतः किस पर आधारित है भैया? तो भैया इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर आधारित है, पहला ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है project direct directorate of biological control कहाँ स्थित है भैया? तो आपका ये बंगलोर में स्थित है, तो ऑप्शन इसमें ये सही है, बंगलुरु में स्थित है। नेक्स्ट है लाल कपास बग अंडे कहाँ देती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो भैया मिट्टी में देती है। ओके, नेक्स्ट है आपका भैया सोरघम सूट फ्लाई अंडे कहाँ देती है? तो भैया पत्ती की निचली सतह पर देती है। ओके, कहाँ देती है? ऑप्शन ए सही है, पत्ती की निचली सतह पर। तो चलिए ये आपके कुछ रहे क्वेश्चंस, थोड़ा सा लंबी वीडियो हो जाएगी तो आप लोग भी परेशान हो जाएंगे, ठीक है। और बाकी इतने में क्वेश्चन में आप लोगों को मैंने बताया है, इनमें से आपको कुछ क्वेश्चंस जरूर मिल जाएंगे, ठीक है। I hope आप लोगों को क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए बस आज की जो हमारी वीडियो थी वो यहीं तक रखते हैं। इसके बाद फिर आप लोगों को हम कोशिश करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो देंगे, या फिर आप लोगों को नेक्स्ट पेपर जो आप लोगों का होगा उसकी वीडियो आप लोगों को ज़रूर प्रोवाइड कराई जाएगी। ओके, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे आप लोगों के, उनकी वीडियो आप लोगों को मैं प्रोवाइड कराऊंगा। ओके, तो चलिए भाई चलते हैं, और आज की जो हमारी वीडियो है यहीं तक के, और बाकी हमारी वीडियो में आने के लिए सभी को वेरी वेरी thanks. सभी लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, और साथ में अगर वीडियो को लाइक नहीं की तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, साथ में कमेंट करके बताइएगा, और लोगों तक के ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए इस चैनल को, ताकि हमारा जो ये चैनल है काफ़ी से अच्छे से ग्रो कर सके। ओके ओके चलते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thanks.